सो फाइनली बच्चों, आज से मैंने सीरीज भी स्टार्ट कर दी है जिसका आप बच्चों को काफी बेसब्री से वेट था। जी हाँ, most important short and long question की सीरीज जो कि एपिसोड वाइज चलने वाली है। तीन से चार दिन पहले एक अपलोड करी थी वीडियो जिसके अंदर बताया था मैंने कि आपको मैं शॉर्ट क्वेश्चन और लॉन्ग क्वेश्चन की जो सीरीज होएगी वो किस तरीके से कराऊंगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप देख लेना, ठीक है। तो ये हमारी सीरीज फर्स्ट बुक से रिलेटेड है जिसके अंदर हम एपिसोड वाइज चलेंगे। टोटल जो टारगेट है इसका मिनिमम आपको 50 क्वेश्चन से रिलेटेड तो देखने को 101% मिलेंगे, लेकिन अगर बात मैक्सिमम की आती है तो मैंने आपको 80 क्वेश्चन तक बताए थे, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि 80 थोड़े कम पड़ रहे हैं तो मैंने 100 का बनाया, तो 100 क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। और ये जो सीरीज है वो आपकी कंटिन्यू रहेगी। कहने का मतलब कि अगर मैंने एपिसोड 1 के अंदर टोटल 11 या 12 क्वेश्चन करवाए हैं जिसके अंदर 2 मार्क्स, 4 मार्क्स और 6 मार्क्स वाले इंक्लूड होंगे, तो अगली जो आपकी एपिसोड सेकंड आएगा वहां से ही कंटिन्यू होएगा जहां से लास्ट क्वेश्चन फर्स्ट एपिसोड में करवाया था। आई होप कि आप ये सारी चीजें अच्छे से समझ चुके होंगे। तो अब देर किस बात की है, अगर आप चैनल पे नए हैं तो आप जरूर जुड़ जाइएगा, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाली लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिल सके। और बच्चों एक खास बात, मैंने MCQ की जो सीरीज है वो इसके अंदर इंक्लूड नहीं करी है क्योंकि वो मैं अलग से करवा रहा हूं, तो प्लेलिस्ट में जाइएगा, फर्स्ट बुक मैंने पूरी तरीके से कंप्लीट करा रखी है, ठीक है। इस वाली सीरीज के अंदर आपको 2 मार्क्स, 4 और 6 मार्क्स वाले मिक्स क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो कि अभी फिलहाल फर्स्ट बुक से रिलेटेड है। जब सेकंड बुक कराऊंगा तो उसका मैं आपको जिक्र कर दूंगा कि मैं सेकंड बुक आप करवाने वाला हूं, ठीक है बच्चों। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं जो काफी मजेदार होने वाली है। तो my name is Shahrukh Saifi and welcome to our YouTube channel quick prep. तो सबसे खास बात बच्चों, जो मैंने अब की बार थीम लगाई है, आपने जरूर नोटिस की होगी कि ये आपकी एग्जाम वाली है। मैं अभी से ही आपको एक रियल इमेजिनेशन करवा रहा हूं कि जब आप फाइनल ईयर अपना एग्जाम दोगे तो बिल्कुल आपको यहीं पे तो लिखना पड़ता है। तो कितनी अच्छी बात है, आप मुझे कमेंट करके बताना कि ये थीम आपको कैसी लगी, ठीक है। आगे भी हम ये कंटिन्यू रखेंगे। तो चलिए अपने पहले क्वेश्चन के साथ शुरुआत करते हैं। तो बच्चों यहाँ पर मैं आपको सिर्फ क्वेश्चन आंसर नहीं करवा रहा हूँ, बल्कि किस क्वेश्चन का आंसर किस तरीके से देना है वो भी आपको साथ के साथ बताता रहूंगा। इससे क्या है कि आपको एक टिप्स भी मिलते रहेगी और बच्चे जो गलतियां करते हैं जिन वजह से उनका मार्क्स कटते हैं वो आप नहीं करोगे आपकी बार, ठीक है। तो शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ जिसमें बात की गई है कि भारतीय संविधान को जीवित दस्तावेज क्यों कहा जाता है। ये क्वेश्चन जो है वो इतनी बार एग्जाम में आ चुका है कि एक तरीके से ये इतना पॉपुलर हो चुका है कि हर किसी को लगता है कि ये अब की बार भी एग्जाम में आएगा, तो फिर इसे क्यों ग्रांटेड लिया जाए, ठीक है। आंसर देखिए क्या बात की गई है, क्योंकि यह परिवर्तनशील है यानी कि चेंजेबल है। संविधान में समय के अनुसार जो इसके प्रावधान है उनमें संशोधन किया जाता रहता है, यानी कि अमेंडमेंट किया जाता है। और संविधान जो है वह राजनीति से नहीं बल्कि समय की जरूरत के अनुसार प्रमुख है, इसी कारण इसे जीवित दस्तावेज कहा जाता है। तो कहने का मतलब इसका ये है, तो ये कोई ऐसी किताब नहीं है जिसे एक बार पढ़ा और साइड में रख दिया, नहीं, इसे लाइफ टाइम तक यूज किया जाता है, आज भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, तभी इसे एक जीवंत दस्तावेज कहा जाता है। तो आप ये याद रखना। क्वेश्चन नंबर टू है कि प्रश्न काल से आप क्या समझते हैं, तो ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, प्रश्न काल जो है वो लोकसभा के अधिवेशन के दौरान प्रथम घंटा माना जाता है। तो कहने का मतलब जब लोकसभा लगती है, सभी सदस्य वहां पे जाते हैं, तो जो शुरुआत का एक घंटा होता है उसे प्रश्न काल कहा जाता है, जिसे इंग्लिश में हम क्वेश्चन आवर कहते हैं। तो इसमें क्या होता है बच्चों कि किसी भी प्रशासनिक गतिविधि के बारे में प्रश्न पूछे जा सकते हैं और जो मंत्री होता है उन्हें इन प्रश्नों का उत्तर लिखित में या फिर अलिखित रूप से देना पड़ता है। अलिखित यानी कि वह माइक में बोल के बता सकता है, और अगर वह माइक में नहीं बोलना चाहता तो वह एक दस्तावेज में लिख लेता है ताकि उन्हें बाद में प्रोवाइड करा सके। तो यहाँ पर मंत्री की जो बात हो रही है, जो भी जो लोकसभा के सदस्य है वो किसी भी मुद्दे पर अपना सवाल उठा सकते हैं, फिर चाहे वो आपका स्कूल से रिलेटेड हो जो एजुकेशन मिनिस्टर से सवाल पूछता है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो जो कि खेल मंत्री से पूछ सकता है। तो इस प्रकार कोई भी सदस्य किसी भी एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर सवाल पूछ सकता है कि हाँ भाई मुझे इसकी जानकारी चाहिए, तो वह उसकी जानकारी लिखित या फिर अलिखित में प्रोवाइड कराता है, जिसे हम क्वेश्चन आवर कहते हैं। तो ये आपको पता होना जरूरी है। तो यहाँ पर एक ऐड करना चाहता हूं मैं, एक होता है जीरो आवर यानी कि शून्य काल जिसे कहते हैं, तो उसके अंदर भी बिल्कुल सेम प्रोसेस रहता है, बस फर्क सिर्फ इतना होता है कि उसके अंदर जो मंत्री होते हैं ना उन्हें जवाब देना बाध्य नहीं होता, यानी कि वह जवाब दे नहीं सकते, बस उसमें क्वेश्चनों को उठाया जाता है, इसलिए उसे शून्य काल कहा जाता है। तो आप ये याद रखना बच्चों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री है कि किन्हीं दो मौलिक कर्तव्यों के बारे में आपको लिखना है। तो दो नंबर वाले ये क्वेश्चन है, मैं सॉरी बताना भूल गया शुरुआत में। तो देखिए टू मार्क्स वाले के अंदर चालीस शब्दों से ज्यादा आपको नहीं लिखना होता, इस बात का आपको पता होना काफी जरूरी है। तो आपको मैं तीन बता रहा हूं यहाँ पर। पहला है कि देश की रक्षा करना, पर्यावरण को स्वच्छ बनाए रखना और साथ ही संविधान का पालन करना। कुछ और जोड़ना चाहते हो तो आप ये भी जोड़ सकते हो, देश की एकता और अखंडता को कायम रखना। तो ये क्या है, फंडामेंटल ड्यूटीज है जिन्हें मौलिक कर्तव्य कहा जाता है। बच्चे अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्यों में, तो आप जरा ध्यान देना बच्चों, आपको गलती नहीं करनी है।
क्वेश्चन नंबर फोर है बच्चों, नगर निगम के कार्यों का वर्णन करना है। तो ये वाला जो मैंने क्वेश्चन है वो स्थानीय सरकार यानी local government से उठाया है। तो उसके अंदर से दो ही टॉपिक आने हैं, तिहत्तरवा और चौहत्तरवा संशोधन, जो कि ग्राम और नगरों से रिलेटेड है। तो यहाँ पर मैंने नगरों वाला उठाया, नगर निगम जिसे आप नगर पालिका भी कहते हैं, ठीक है ना, जो सुबह सुबह सफाई करने आते हैं, कूड़ा उठाने आते हैं, तो वो नगर पालिका यानी कि नगर निगम से ही जुड़े होते हैं। देखिए इनके जो कार्य है, सबसे पहला है वो है सफाई। तो नगर निगम का प्रमुख कार्य नगर में जितने भी सार्वजनिक स्थान है, जैसे कि पार्क हो गया, हॉस्पिटल हो गया, सड़कें होगी, तो यहाँ पर सफाई करना है, जिसके लिए कर्मचारियों की नियुक्ति की जाती है जो कि अलग-अलग क्षेत्रों में जाकर सफाई करते हैं। दूसरा पॉइंट है स्वास्थ्य संबंधी सेवाएं, जैसे कि नगर निगम क्या करता है, जनता के लिए अस्पताल व डिस्पेंसरियां खुलवाता है ताकि बीमारी के समय नागरिक जो है वह अपना मुफ्त में इलाज करवा सके। उसी तरह जो मेन काम है वो भी है शिक्षा का प्रबंध करना। तो नगरों में शिक्षा का उचित प्रबंध हो सके इसके लिए नगर निगम शहरों में अधिक स्कूल खुलवाता है। स्कूल का प्रबंध व अन्य सुविधाएं भी वह निश्चित करता है ताकि बच्चे अच्छी शिक्षा को ग्रहण कर सके। अगर बात मैं दिल्ली की करूं तो दिल्ली के अंदर जो नगर निगम है उसे हम एमसीडी कहते हैं, जिसे म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन दिल्ली के नाम से जाना जाता है। तो ये जो नगर निगम होते हैं ना वो अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नाम से जाने जाती है, जैसे कि मुंबई के अंदर इसे बीएमसी नाम से जाना जाता है। तो आप ये याद रखना, ठीक है बच्चों। चौथा है कि जन जागरूक सेवाओं का प्रचार प्रसार करना। तो जन मतलब जनता, तो जैसे कि नगर निगम क्या करता है कि जन जागरूकता अभियान भी शहरों में चलाता है। जैसे अगर कोई भयंकर बीमारी हो जाए या उसकी आशंका हो तो उसकी रोकथाम के लिए वह उचित प्रबंध करता है। साथ ही वृक्षारोपण यानी पेड़ लगवाना ताकि लोग भी प्रभावित हो सके और लोगों को उनके अधिकारों के प्रति जागरूक करवाना भाषण के माध्यम से, अलग-अलग नीति और कार्यक्रम के माध्यम से। तो ये सभी काम किसके अंदर आते हैं, नगर निगम के अंदर ही तो आते हैं। तो ये सब जानकारी आपको पता होना जरूरी है, आपके काफी काम आने वाली है, अभी नहीं आने वाले समय में भी, तो आप याद रखना। क्वेश्चन नंबर फाइव है कि लचीले और कठोर संविधान में अंतर स्पष्ट करना है। तो ज़्यादातर ये दो नंबर में पूछ लिया जाता है और कभी-कभार चार नंबर में भी आ जाता है। तो देखिए अगर अंतर की बात की जाए तो सबसे पहले मैं आपको लचीले संविधान के बारे में बता देता हूं। तो इस प्रकार के संविधान में संसद जो है एक सदन के अंदर कानून के जरिए संशोधन यानी कि अमेंडमेंट कर सकती है, बदलाव ला सकती है, जैसा कि इंग्लैंड की संसद में किया जाता है। तो इस प्रकार ये जो संविधान होता है लचीला जो है वह अलिखित होता है और खासकर आपको ये ब्रिटेन के संविधान में ज्यादा देखने को मिलेगा। और जबकि बात आए कठोर संविधान की, तो इस प्रकार के संविधान में कानून में संशोधन और नए कानून को बनाना काफी कठिन होता है, क्योंकि जो सरकार होती है वो दो स्तर पे काम कर रही होती है, लोकसभा और राज्यसभा। अगर एक जगह कानून पास हो भी जाता है तो दूसरी जगह पास होना जरूरी होता है, इसलिए कठोर संविधान की कैटेगरी में इसे गिना जाता है। तो कठोर संविधान क्या होता है, लिखित होता है, रिटर्न में होता है, जिसके अंदर केंद्र और राज्यों की शक्तियां शामिल होती है। तो भारत की अगर बात की जाए तो यहाँ पर शक्तियों का बंटवारा हमें देखने को मिलता है, तभी तो यहाँ पे फेडरल सिस्टम यानी कि संघात्मक व्यवस्था देखने को मिलती है, जो कि केंद्र और राज्य सरकारों में शक्तियों का बंटवारा किया गया है। तो आप ये याद रखना बच्चों। क्वेश्चन नंबर सिक्स है बच्चों कि संविधान किस प्रकार राज्य पर अंकुश लगाता है। तो देखिए इसका क्या आंसर है कि संविधान जो है वह नियमों पर आधारित सिद्धांतों का एक समूह है, जिसके माध्यम से राज्य की जो सीमाएं होती है वो निर्धारित की जाती है, ताकि किसी भी समूह के हितों का नुकसान ना हो सके और ना ही लोगों के अधिकारों का दुरुपयोग किया जा सके। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, इसलिए तो संविधान का निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि कार्यपालिका के दो कार्य आपको बताना है। तो बच्चों ये जो क्वेश्चन है ना, इसकी मैं कुछ अलग तरीके से ना आपको टिप्स भी दे देता हूं। जैसे कि अगर बात आती है कार्यों की, तो यहां पर कार्यपालिका की जगह विधानपालिका भी हो सकती है, न्यायपालिका भी हो सकती है। तो एक क्वेश्चन से तीन क्वेश्चन आपके कवर हो रहे हैं। तो यही तो अंडरस्टैंडिंग आपको आपकी माइंड में सेट करनी है, तभी तो आप क्वेश्चन को एक से ज्यादा कर सकोगे। तो यहाँ आंसर की बात करते हैं। तो कार्यपालिका का जो पहला कार्य है वो है नीति का निर्माण करना। तो कार्यपालिका क्या करती है, विभिन्न प्रकार की नीतियां निर्माण करती है। जैसे उदाहरण के तौर पे विदेश नीति हो गया, शिक्षा नीति हो गया आदि के निर्माण में इसकी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। वहीं ये कानूनों को लागू करती है। कहने का मतलब जो विधायिका होती है वो कानून बनाती है यानी निर्माण करती है, और लागू करवाने का काम कार्यपालिका के पास आता है। ठीक है, तो ये बिल्कुल सिंपल सी बात है। आई होप कि आपको अच्छे से समझ भी आ चुकी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो आप लाइक जरूर कर देना। क्वेश्चन नंबर एट है बच्चों कि हमें संविधान की आवश्यकता क्यों है, why we do need constituion. तो यहां पर ये जो क्वेश्चन है ना वो अलग-अलग टर्म्स में पूछा जा सकता है। जैसे एग्जांपल दूं, देखिए आपकी जो फर्स्ट बुक के अंदर चैप्टर है वो अलग-अलग है, यहाँ पर क्वेश्चन में उनसे रिलेटेड आ सकता है, बस ये होगा कि एक शब्द चेंज कर दिया जाएगा कि हमें संविधान की आवश्यकता क्यों है, ये हो गया पहला क्वेश्चन। आपका एक और लेसन है उसका नाम है चुनाव वाला, तो हमें चुनाव की आवश्यकता क्यों है। उसी प्रकार हमें कार्यपालिका, न्यायपालिका, विधानपालिका की आवश्यकता क्यों है। बस ये है कि आपका इन्हीं से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ सकता है। तो संविधान जो है वो आपका सबसे बड़ा चैप्टर है जो कि तेरह नंबर का एग्जाम में अब की बार पूछा जाने वाला है। अस्सी में से फर्स्ट बुक जो है वो चालीस नंबर की आ रही है, जिसमें से जो संविधान है वो सिर्फ तेरह नंबर का आ रहा है, तो आप अहमियत समझ सकते हो। जी हाँ, तो देखिए इसके कुछ अलग-अलग कारण हैं। जैसे कि पहला बात करता है कि संविधान ये साफ करता है कि समाज में निर्णय लेने की शक्ति किसके पास होगी और सरकार का निर्माण कैसे होगा। कहने का मतलब आप जानते हैं कि भारत के अंदर लोकतंत्र देखने को मिलता है, जहां पर जनता ही अपने एक ऐसे उम्मीदवार का चयन करती है जो कि जनता के लिए आगे काम करता है, यानी अपने प्रतिनिधित्व का वह चुनाव करती है और उसी तरह सरकार का निर्माण होता है। ठीक है, संविधान जो है वो सरकार को ऐसी क्षमता यानी कि कैपेबिलिटी प्रदान करती है जिससे वह जनता की आकांक्षाओं को पूरा कर सके, यानी अलग-अलग तरीके से कानूनों का निर्माण करके।
तीसरा है कि एक न्यायपूर्ण समाज की स्थापना कर सके जहां लोगों के साथ अन्याय ना हो, ना ही उनके रंग को लेके, ना ही उनके रूप को लेके, ना ही जाति धर्म को लेकर। चौथा है कि संविधान जो है वह सरकार के द्वारा नागरिकों पर जो लागू किए गए कानून है उनके ऊपर कुछ प्रतिबंध यानी कि सीमाएं भी लगा सकता है जो कि मौलिक होती है। कहने का मतलब आपको, मुझे और उस हर व्यक्ति को जो भारत के अंदर निवास करता है उसे क्या है, स्वतंत्रता यानी कि लिबर्टी, आज़ादी मिली हुई है, क्योंकि हम एक आज़ाद देश के आज़ाद नागरिक हैं। लेकिन यहाँ पर बच्चों आपको एक अंडरस्टैंडिंग ये रखनी होगी कि अगर आपको आज़ादी मिली है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप गली में जाके चिल्लाने बैठ जाओ, तो ये जो आपकी आज़ादी है वो दूसरे को नुकसान पहुंचा रही है। तो इसी चीज़ को आपको समझना ज़रूरी है। तो इसलिए कुछ सीमाएं लगाई जाती है, जैसे कि अगर दंगा फसाद होता है, लड़ाई झगड़े होते हैं, खून खराबा होता है, चोरी चकारी होती है, तो इन सब की क्या है, पकड़ है। कहने का मतलब कानून इनकी सजा देता है समाज के अंदर रहने वाले व्यक्तियों को अगर वह इनका उल्लंघन करते हैं तो। तो ये आप चीजें समझ रहे हो। क्वेश्चन नंबर सेवन है बच्चों की भारत में सर्वाधिक मत से जीत या जो सबसे आगे वही जीते, ये वाली प्रणाली को स्वीकार क्यों किया गया था? तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि सर्वाधिक मत से जीत या फिर जो सबसे आगे वही जीते, इसका क्या नाम है। तो आप में से बहुत बच्चे हैं जो अच्छे से जानते भी हैं, जिसे हम एफ पी टी पी के नाम से जानते हैं। फुल फॉर्म की बात करें तो फर्स्ट पास द पोस्ट, इसे इस नाम से जाना जाता है। तो आपको ये पता होना जरूरी है। अब बात करते हैं कि इस प्रणाली को स्वीकार क्यों किया गया था भारत के अंदर। तो इसके पीछे स्वीकार करने के मुख्य कारण थे जो कि इस प्रकार है। ये जो आप हेडलाइन लिखते हो ना ऊपर की तरफ, ये आपका प्रेजेंटेशन के अंदर चार चांद लगा देती है, इसलिए ये चीजें आपको लिखना जरूरी है। जो एग्जामिनर होते हैं उन्हें ये चीजें काफी पसंद आती है। तो पहला पॉइंट है वो है कि समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली अधिक जटिल है और भारत जैसे विशाल देश के लिए उपयुक्त नहीं है। तो समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली का मतलब बच्चों कि जो राज्यसभा के जो चुनाव होते हैं ना उसके अंदर इस प्रणाली का प्रयोग किया जाता है। ये काफी कंफ्यूजन वाली है, जटिल भी है और इसका जो प्रोसेस है वो थोड़ा लंबा भी है, बच्चा आसानी से नहीं समझ पाता, बच्चा छोड़ो बड़े भी नहीं समझ पाते, तो ये जटिल हो जाती है। तो आप जानते हो कि भारत के अंदर ऐसे कितने सारे व्यक्ति हैं जो मजबूरी के कारण पढ़ लिख नहीं सके, तो जब वह चुनाव करेंगे तो उनके लिए अगर ऐसी प्रणाली होगी तो दिक्कतें सामने आएगी। तो इसलिए जो सबसे ज्यादा वोट लेगा वो जीत जाएगा। ये क्या है, एक सिंपल है, हर एक इंसान को अच्छे से समझ आ जाती है। तो दूसरा पॉइंट इसी से रिलेटेड है कि सर्वाधिक मत से जीत प्रणाली सरल है तथा सामान्य मतदाताओं को जल्दी से समझ भी आ जाती है। आप बच्चे भी आसानी से समझ ही सकते हैं। इस प्रणाली में क्या होता है कि जो मतदाता होते हैं यानी जो वोटर होते हैं उनके सामने ऑप्शन होते हैं, विकल्प होते हैं कि वह कई उम्मीदवारों में से अपनी पसंद के उम्मीदवारों को मत दे सकता है। तो अभी तो आप बच्चे इलेवेंथ क्लास में हैं, ऐसे बहुत बच्चे होंगे जो आपसे अपर होंगे, यानी 18 साल से ऊपर होंगे, उनका वोटर आईडी कार्ड बना होगा और उन्होंने वोट भी डाला होगा। तो क्या होता है कि जब हम वोट डालने जाते हैं तो हमारे सामने एक बॉक्स सा होता है और उसके सामने इतने सारे कैंडिडेट होते हैं, जो हमें अच्छा लगता है उस पार्टी पे या फिर उस कैंडिडेट पे हम क्लिक कर देते हैं, यानी प्रेस कर देते हैं और वो वोट उसके पास चला जाता है। तो बिल्कुल सिंपल सी है, इसी कारण इसे अपनाया गया था। चौथा है कि मतदाता यानी कि जो वोटर है चुनाव के समय उम्मीदवार या फिर दल के आधार पर अपने वोट का प्रयोग कर सकता है। सर्वाधिक वोट जीत वाली व्यवस्था में मतदाताओं को अपने प्रतिनिधित्व यानी कि जो उनका रिप्रेजेंटेटिव होता है उसकी जानकारी होती है कि हाँ मेरे क्षेत्र से, मेरी विधानसभा से या फिर मेरे संसदीय क्षेत्र से ये वाला उम्मीदवार इस पार्टी से खड़ा है, अगर इन्होंने अच्छा काम किया था या फिर ये कर सकता है, इसके अंदर योग्यता है तो मैं इसे वोट जरूर दूंगा। ठीक है, तो इस प्रकार यह प्रणाली अपनाई गई थी और संसदीय सरकार प्रणाली के लिए सबसे ज्यादा उपयुक्त है, यानी कि जो प्रधानमंत्री का election होता है ना हर पांच साल के लिए। तो बच्चों ये था क्वेश्चन नंबर नाइन का प्रॉपर आंसर। आई होप कि अच्छे से आपको समझ भी आ चुका होगा। क्वेश्चन नंबर टेंथ है बच्चों की मौलिक अधिकारों और राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में आपको अंतर को स्पष्ट करना है, यानी कि different between fundamental rights and directive of principle. तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अलग से भी आपसे पूछा जा सकता है, लेकिन खासकर ये डिफरेंट के बीच में पूछा जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकारों के बारे में बताता हूं, उसके बाद राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में। तो क्या बात की जा रही है, देखिए पहला कहता है कि मौलिक अधिकार सरकार की शक्तियों पर प्रतिबंध लगाता है। कहने का मतलब बच्चों मौलिक अधिकार जो है वो सरकार को तानाशाह नहीं होने देता, यानी कि लोकतंत्र है तो लोकतंत्र तरीके से ही चलेगा सारा सिस्टम, क्योंकि यहाँ पर जनता जो है उसे पूरे अधिकार मिले गए हैं और उन्हीं अधिकारों की सहायता से वह समाज में निवास करते हैं, उसके ऊपर किसी भी तरीके का प्रतिबंध नहीं होता जो कि उसे मजबूर करे एक ही जगह पर रहने को। ठीक है, दूसरी बात करता है कि मौलिक अधिकार सुरक्षा की गारंटी प्रदान करता है। आपको, मुझे और हर उस व्यक्ति को जो भारत के अंदर निवास है उसे छह प्रकार के फंडामेंटल राइट्स यानी कि मौलिक अधिकार मिले हुए हैं, जैसे कि समानता का, स्वतंत्रता का, शोषण के विरुद्ध, ये सभी अधिकार सभी को प्राप्त है, तो ये सुरक्षा की गारंटी हमें प्रदान करते हैं। उसी तरह सुरक्षा के लिए संवैधानिक उपचारों के अधिकार के अंतर्गत न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। तो संवैधानिक उपचारों का अधिकार ये हमारा छठा मौलिक अधिकार है और इसे ही बाबा साहब अंबेडकर ने हृदय कहा था। तो मैंने इसका एमसीक्यू में जिक्र किया था, ये सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी अधिकार में ये बात की गई थी कि अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है तो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकता है।
फोर्थ बात करता है कि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन नहीं किया जा सकता क्योंकि ये संविधान का आधार होते हैं। पांचवा है कि मौलिक अधिकार व्यक्तियों के हितों की बात करता है जो कि जरूरी भी है। यहाँ पर कोई लालची वाली बात थोड़ी हो रही है, व्यक्ति के कल्याण के ऊपर बात चल रही है, ठीक है। तभी तो हम उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर 2020 के दौर में आ चुके हैं। और वहीं बात करें राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तो बच्चों इसका जो जिक्र आता है वो भाग चार में आता है और भाग तीन में मौलिक अधिकार दिए गए हैं, ठीक है। तो इसमें राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है वो प्रेरणादायक है, यानी कि एक मोटिवेशन और इंस्पिरेशन का काम करते हैं। जैसे कि राज्य जो है वो निर्देश देता है कि हमें इसका पालन करना चाहिए। और खास बात इसके अंदर ये होती है कि ये ना जवाबदेह वाले नहीं होते, सरकार द्वारा इनको लागू करना बाध्यकारी नहीं होता कि सरकार के ऊपर जिम्मेदारी है या फिर ऑर्डर है कि आप इसे लागू करो, नहीं। और ये राज्य के नीति निर्देशक तत्व जो है वो नैतिकता यानी कि मोरालिटी के साथ जुड़े होते हैं, जो कि समाज के हित की बात करते हैं और साथ ही एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना इनका लक्ष्य होता है। तो ये दोनों के बीच में अंतर देखने को मिलता है। आई होप कि आप अच्छे से जरूर समझ चुके होंगे, कोई बड़ी बात नहीं है, तो आप ध्यान रखना, अलग से भी पूछा जा सकता है। अब बात करते हैं बच्चों अपने एपिसोड फर्स्ट के लास्ट क्वेश्चन के बारे में, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर 11। देखिए ये जो क्वेश्चन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, 6 नंबर का है, अलग-अलग तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए कैसे कि भारतीय संविधान एक उधार लिया हुआ प्रारूप है, इसके बारे में आपको टिप्पणी यानी कि कमेंट करना है, बताइए। अब यही क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से भी पूछा जाता है कि भारतीय संविधान में विभिन्न देशों के संविधानों से लिए गए प्रावधान है, उनका आपको उल्लेख करना है। और कुछ ये इस प्रकार से भी आता है जो आप में से बहुत बच्चे जो अच्छे से जानते भी है कि क्या आप मानते हैं भारत का संविधान उधार का एक थैला है, स्पष्ट करें अपने शब्दों के अंदर। तो ये क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जाता है। आइए अब जानते हैं इसका आंसर किस तरीके से आपको लिखना है। तो सबसे पहले आपको एक छोटा सा इंट्रो लिखना पड़ता है। वो क्या है कि भारत का संविधान एक ऐसा अधिनियम है जिसमें अलग-अलग देशों के संविधानों के अच्छे तत्वों का मिश्रण देखने को मिलता है। जैसे कि अब यहां से आप हेडिंग वाइज शुरू करोगे और उसके बाद उसकी सब हेडिंग लिखोगे। तो सबसे पहले ब्रिटिश संविधान से क्या-क्या लिया गया भारत ने, सर्वाधिक मत के आधार पर चुनाव में जीत का फैसला, आप जानते हैं कि जो ज्यादा वोट पाएगा वो जीत जाएगा। उसी तरह सरकार का संसदीय रूप, आप जानते हैं कि भारत के अंदर जो सदन है वो लोकसभा और राज्यसभा इस आधार पर बटे हुए हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो लोकसभा है जिसे हम लोअर हाउस के नाम से जानते हैं वो ज्यादा शक्तिशाली है, यानी कि जो राइट्स है ना वो लोकसभा को दिए गए हैं। और यहाँ पर कानून का शासन है, कोई तानाशाह नहीं है। अगला है कि बहुमत दल का नेता प्रधानमंत्री चुना जाता है। तो ये तो बड़ा सिंपल सा है, जो पार्टी जीतती है वह अपने एक ऐसे नेता का चुनाव करती है जो कि रिप्रेजेंट कर सके, यानी कि प्रधानमंत्री बन सके। तो आज के समय नरेंद्र मोदी जी भारत के प्रधानमंत्री है, जो कि कंटिन्यू बैक टू बैक लोकसभा के election जीत चुके हैं, ठीक है। अमेरिका के संविधान से बात की जाए तो क्या-क्या लिया गया था, जैसे कि फंडामेंटल राइट्स यानी मौलिक अधिकार, प्रस्तावना, प्रस्तावना आप जानते हो ना जिसे प्रेम्बल कहा जाता है, तो हम भारत के लोग, और संविधान जो है वो सर्वोच्च कानून है, बिल्कुल आज के समय यही तो चल रहा है। और यहाँ पर उपराष्ट्रपति का पद भी अमेरिका से लिया गया है। तो भारत के अंदर प्रेसिडेंट के साथ वाइस प्रेसिडेंट भी है। आपको पता होना चाहिए कि करंट टाइम में कौन प्रेसिडेंट है और कौन वाइस प्रेसिडेंट है, आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। और संघात्मक ढांचा है, यानी कि यहाँ पर जो शक्तियां हैं वो विभाजित है, डिसेंट्रलाइजेशन है, केंद्रीकरण विकेंद्रीकरण है, जैसे कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार और स्थानीय सरकार। और अगर बात करें फ्रांस से क्या लिया गया है, तो स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व का सिद्धांत यहाँ से लिया गया है। आयरलैंड की बात करें तो डायरेक्टिव ऑफ प्रिंसिपल यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्व और साथ ही राज्यसभा में मनोनीत सदस्य का प्रावधान, यानी कि जो प्रेसिडेंट है वह बारह सदस्यों का जो चुनाव करता है अलग अलग क्षेत्रों से, वो भी कहाँ से लिया गया, आयरलैंड से लिया गया। तो अंत में हम ये कह सकते हैं कि भारत का जो संविधान है वह उधार का थैला है। तो ये छह नंबर वाला क्वेश्चन है, बिल्कुल भी ग्रांटेड नहीं लेना, एग्जाम में तो बहुत बार आ भी चुका, बिल्कुल भी इसके साथ रिस्क नहीं लेना चाहिए। छह में से छह नंबर मिलने चाहिए हर बच्चे को, बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको बता दिया। तो ये थे बच्चों हमारे Political Science से रिलेटेड शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन जो मिक्सअप थे, दो चार और छः, बार बार याद दिलाता रहूंगा, दो चार और छः। एक नंबर वाले एमसीक्यू वो अलग से करवा रहा हूँ, जिसकी आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप देख लेना, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। तो मैं ऐसी ही ये कंटिन्यू रखूँगा और हमने टारगेट बनाया हंड्रेड क्वेश्चन का, तो जल्दी जल्दी आपके पूरे भी हो जाएंगे एग्जाम से पहले, ठीक है। PDF के लिए आपको TELEGRAM ग्रुप ज्वाइन करना ही पड़ेगा, सिर्फ वहीं पर अवेलेबल है। चलिए फिर आज की इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूं आपको फिर एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप बच्चे खुश रहे, पढ़ते रहे और ऐसे ही आगे बढ़ते रहे।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।